अस्सलाम वालेकुम। देखिए मैं आज आप लोगों को दिखाने वाला हूँ astar की कुर्ती कटिंग करने का। ये है अस्तर, ये डबल फोल्ड कर लिया है हमने। ये इसी में प्लाजो भी निकालना है हमको दो पल्ला, तो इसलिए हमने इसकी लेंथ ज़्यादा लिया हुआ है। लेंथ है देखिए इसकी 47, 48 लाइनिंग का, और दो पल्ला प्लाजो का निकालेंगे। इधर से हम इधर से कुर्ती निकालेंगे। देखिए अभी मैं कटिंग करने का तरीका दिखा रहा हूँ। इस तरह डबल फोल्ड कर लेंगे। ये दामन है 11 इंच यानी कि 22 इंच, और कुर्ती की लंबाई है 39 इंच और शोल्डर है 10.5। इस तरह हम निशान लगा लेंगे। तो यहाँ से जो है ना कमर का निशान है 14 इंच पे उतारेंगे कमर, और ये आर्मोल का बगल का निशान है 7 इंच पे उतारेंगे। इसी तरह अभी चेस्ट का निशान लगाएंगे इस पे 41 इंच, और कमर देखिए 41 इंच का ये पाव हिस्सा हो रहा है 10.25, 10.25 के हिसाब से निशान लगा लिया है हमने। और ये कमर है 37, 37 का पाव हिस्सा होता है 9.25। इसी तरह 9.25 पे निशान लगा लिया है। अभी हम यहाँ से ऊपर से लेंगे हिप का निशान 20 इंच पे। अभी 20 इंच पे हम निशान लगा लिए। ये है हिप का निशान, हिप की साइज है 47 यानी कि 47 इंच है। हम जो है ना देखिए सॉरी हम 47 इंच बोले थे, ये 46 इंच का हिप है। हम लगाएंगे 11.5 इंच पे पाव हिस्सा। इस तरह हमने निशान लगा लिया है। अभी एक क्रॉस स्केल की मदद से ये चेस्ट से लेकर वेस्ट तक हम इस तरह रख के निशान लगाएंगे, और ये वेस्ट से लेकर हिप तक इस तरह निशान लगाएंगे, और ये हिप से लेके दामन तक इस तरह निशान लगाएंगे। अभी जो है आर्मोल का निशान लगाएंगे, शोल्डर से आर्मोल। अब इसी तरह यहाँ पे राउंड कर लेंगे आर्मोल का निशान के लिए। देखिए हमने यहाँ पर लिया हुआ था 10.25, लिख देंगे।
और यहाँ पर लिया हुआ था 37 इंच यानी 9.25। और यहाँ पर लिया हुआ था 46 इंच, लिख देंगे 11.5। इस तरह हमारे निशान हो चुका है। अभी हम कटिंग करेंगे। देखिए कटिंग हो चुका है। देखिए अब हम इस तरह निशान लगा लेंगे मेज़रमेंट पर, ताकि हमें स्टिचिंग करने में आसान हो। देखिए इसमें हम अभी प्लाजो काटेंगे, दो पल्ला प्लाजो निकलेगा। देखिए प्लाजो का सेम ऐसे ही चाहिए, कस्टमर ने हमसे कहा है। बैक फ्रंट सेम है इसका, बैक फ्रंट कुछ बढ़ता घटता कुछ नहीं है, सेम चाहिए कस्टमर को। तो हम इसी तरह के प्लाजो कट करेंगे अभी। देखिए अब हम प्लाजो कटिंग कर रहे हैं। इसका नीचे बॉटम है 30 इंच यानी कि 15 इंच का डबल, हम 16 लेंगे, हाफ हाफ इंच मार्जिन रखेंगे इसी में। और लंबाई है 43 इंच,
43।
43। इस तरह हम निशान लगा लेंगे। देखिए इस पे भी निशान लगा लेंगे। और यहाँ पर लूजिंग रखा हुआ है 13 इंच, यानी हम 14 इंच पे लगाएंगे निशान, 1 इंच सिलाई में जाएगा। और यहाँ से जो है ना 14 इंच पे हम खिस्तक उतारेंगे। यहाँ पर भी 15 इंच निशान लगाएंगे इस तरह। देखिए हम इस तरह फ्लाई उतारेंगे राउंड, और इसी तरह यहाँ से यहाँ स्ट्रेट निशान लगा लेंगे इस तरह टेप की मदद से। फिर इसको हम स्केल से लगाएंगे दोबारा। ये हो चुका है प्लाजो का निशान। देखिए अभी हम कट करेंगे।
बोलो।
ये निशान जो है लास्टिक लगाने के लिए माया छोड़ा हुआ है। इस तरह हम यहाँ पे इस तरह हमने इसमें दो पल्ला काट चुके हैं और इसी तरह हम और इसके कपड़े में से, इस कपड़े में से इस तरह दो पल्ला और निकालेंगे। इस तरह हमने जो कटिंग किया था दो पल्ला, इस और दो पल्ला कट करने के लिए इस तरह ये ओपन साइड 4 है, 4 पल्ला हो गया। देखिए हम अभी इसको बिछा दिए, अभी कटिंग करेंगे। इस तरह प्लाजो कटिंग हो चुका है। देखिए निशान लगाएंगे हम यहाँ पर मोड़ने का नीचे, और ये इलास्टिक का निशान है यहाँ से। देखिए इस तरह प्लाजो कटिंग हो चुका है हमारा। देखिए अभी हम आस्तीन काटेंगे इस कपड़े में। आस्तीन की लंबाई है 17 इंच और हमें लेना है, ये ऊपर से निशान लगा रहे हैं हम 17.5 पे और नीचे बराबर 17.5 पे लगाए हैं। देखिए आस्तीन का गुलाई है 11.5 इंच, 11 इंच यानी कि 5.5 इंच हाफ इस तरह हम लगा लिए हैं। और देखिए 3.5 इंच पे हम आर्मोल का निशान उतारेंगे। यहाँ से 9 इंच पे हम निशान लगाएंगे इस तरह। अभी हम जो है ना आर्मोल का निशान गोल कर लेंगे इसी में, और एक क्रॉस स्केल की मदद से हम जो है ना निशान लगा लेंगे इधर। ये हो गया आस्तीन। और एक कटिंग हम यहाँ पर नीचे जो है ना मार्जिन छोड़ के काटेंगे जितना हमें चाहिए, और ऊपर से जो है ना इस तरह कटिंग करेंगे। यहाँ पर साइड में थोड़ा सा हल्का सा जॉइंट डालेंगे। इस तरह आस्तीन कटिंग हो चुका है। अभी हम जो है ना यहाँ के लिए जॉइंट यहाँ पे डालेंगे इस तरह।
देखिए ये हो गया हमारा कटिंग। इसको हम सीधा कर लेंगे। अभी ये हो गया आस्तीन कटिंग का तरीका। ये नेट है। अभी हम अस्तर को जो है ना इस तरह फोल्ड करके इस अस्तर पे, इस पे जाली पे अस्तर रखकर कटिंग करेंगे। ये सेंटर हो चुका है, सेंटर इसी पे आ रहा है। और ये बैक है, बैक का नेट है ये। देखिए हम इसको इस तरह फोल्ड करके इसी पे रखेंगे। देखिए अभी हम ये नेट बिछा लिए हैं। अभी इस तरह हम अस्तर रखकर कटिंग करेंगे, फिक्स कटिंग करेंगे ताकि स्टिचिंग कोई काटम कूटी ना हो। देखिए इस तरह हमने अस्तर बिछाकर कटिंग कर दिया है और इस पर निशान भी लगा दिए। अभी हम आस्तीन बाजू काट के बताएंगे। देखिए हम अभी आस्तीन पे जो है ना अस्तर रख के कटिंग करेंगे। ये नेट है, इस पर हम जो है ना अस्तर रख के कटिंग करेंगे। ये देखिए इस जॉइंट को हम इस तरह लगाएंगे ताकि हमें जॉइंट डालने में आसानी हो, कटिंग करने में भी आसानी हो। इस तरह हम आस्तीन यानी बाजू कटिंग कर रहे हैं। ये कटिंग हो चुका है और इसमें हम हल्का सा जॉइंट डाल देंगे इधर से, इस टुकड़े से। इसको भी हम थोड़ा सा सीधा कर लेंगे दोनों पल्ले को।
देखिए कट हो चुका है हमारा आस्तीन। देखिए हम पेपर स्ट्रिप पे हम नेक कटिंग करेंगे। बैक फ्रंट का नेक सेम है, इसलिए हमने डबल फोल्ड किया हुआ है। इसकी गले की चौड़ाई है 5.5 इंच, यानी कि 2.75 इंच पर हम इस तरह राउंड निशान लगाएंगे। ये 6.5 इंच है, हम 7 इंच आधा इंच एक्स्ट्रा लेंगे और ये इस तरह हम राउंड लगाएंगे इसको। अभी जो है हम कटिंग करेंगे। देखिए ये हमारा राउंड नेक कटिंग हो चुका है। ये बैक फ्रंट का नेक है, सेम है। देखिए राउंड नेक कट हो चुका है। ये कुर्ती, ये प्लाजो, ये आस्तीन। हमारा कटिंग पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you my watching video.